Welcome student, chapter number 7, fraction. Okay, so what is fraction? Fraction represent part, ये हमारे पार्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। लाइक like मैंने आपको एग्जांपल जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वन अपॉन टू, एक चीज़ को है ना, एक आपके पास केक है या आप इस तरह है ना, इस ये इस तरह से आपके पास एक केक है। आपने क्या किया, जब दो स्टूडेंट थे आपके पास, ओके, सो आपने डिसाइड किया कि क्यों ना इस केक के दो पीस करके और दोनों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, जिससे क्या हो, कोई भी स्टूडेंट नाराज़ नहीं हो, ओके, किसी को भी बुरा नहीं लगे। अगर आपने बाय चांस ये एक स्टूडेंट को पूरा केक दे दिया और एक को कुछ भी नहीं दिया, तो उस स्टूडेंट को हो सकता है मे बी बुरा लग जाए। सो आपने बोला कि नहीं, मुझे क्या करना है, मुझे इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो आपने इसको बिल्कुल सेंटर से इसको कट कर दिया, ठीक है। सो अब आप ये केक जो पूरी क्वांटिटी था, एक पूरा बड़ा केक था, पूरी क्वांटिटी यानी होल नंबर था, इसको आपने दो पार्ट्स में कट कर दिया, वन टू, टोटल आपके पास पीसेस हो गए टू। और हर एक स्टूडेंट को आपने टू पीसेस में से कितने पीस दिए, ओनली वन। एक स्टूडेंट को वन पीस मिला और दूसरे को भी वन। सो देखो, इसने पूरी क्वांटिटी को थोड़ी रिप्रेजेंट किया, पूरी क्वांटिटी का मतलब तो था वन, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, टू पार्ट में से एक, एक पार्ट, टू पार्ट में से एक पार्ट मिला है, है ना, टू पार्ट में से एक, टू पार्ट में से एक, दोनों स्टूडेंट को टू पार्ट में से ओनली वन पार्ट मिला है। तो यहाँ पे पार्ट को रिप्रेजेंट करता है रेशियो, fraction, है ना, रेशियो कह दो, fraction कह दो, सेम थिंग है। और जो Fractions होते हैं वो किसका रेशियो है, वो नेचुरल नंबर्स का रेशियो है। नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं, वन टू इनफाइनिट, है ना, इन्फिनिटी, जिसको इनफाइनाइट बोल दीजिए, इन्फिनिटी बोल दीजिए। Natural number start from one to infinity. So fraction are the ratio of two natural numbers. So fraction are the ratio of two natural number. Natural number को यहाँ किस फॉर्म में लिखा जाएगा, P upon Q, A upon B, कुछ भी बोल दीजिए ना। तो ए, ए कौन है, जो ऊपर लिखा जाता है उसको बोलते हैं न्यूमरेटर, then नीचे जो लिखा जाएगा उसको बोलते हैं डिनोमिनेटर, अंश हर, है ना। fraction को हिंदी में बोलते हैं भिन्न, और नेचुरल नंबर को बोलते हैं प्राकृत संख्या, न्यूमरेटर को बोलते हैं अंश और इसको बोलते हैं डिनोमिनेटर। जो न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर की फॉर्म में लिखा जाए वो Fractions कहलाते हैं, ठीक है। या आप इसको इस तरह से बोल सकते हैं, fraction are the ratio of two natural number. Natural number का रेशियो होता है, है ना, नेचुरल नंबर वन से इन्फिनिटी, और fraction हमेशा पार्ट को रिप्रेजेंट करता है। लाइक आपको, आपको मैंने यहाँ पे एग्जांपल देके समझाया वन बाय टू, ये टू पार्ट किए गए हैं केक के और हर एक स्टूडेंट को वन पार्ट दिया गया, ओके।
एंड कंडीशन ये भी है कि जो डिनोमिनेटर है और जो न्यूमरेटर है वो नेचुरल ही होना चाहिए, नेगेटिव नंबर नहीं होना चाहिए, जीरो भी नहीं होना चाहिए। ओके, सो ये कंडीशंस है। सो ओनली वन से लेके इन्फिनिटी तक के नंबर होना चाहिए। अब now fraction के टाइप है proper fraction. So fraction whose numerator is smaller than its denominator like one by two, जिसका न्यूमरेटर छोटा हो डिनोमिनेटर से, लाइक थ्री बाय फोर, ठीक है। सो ये सारे आपके क्या हैं, प्रॉपर fraction है, क्योंकि ये प्रॉपरली पार्ट को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फोर में से थ्री पार्ट, टू में से वन पार्ट। नेक्स्ट होता है इम्प्रॉपर। इम्प्रॉपर जिसका डिनोमिनेटर छोटा हो और न्यूमरेटर बड़ा हो। अभी हमने प्रॉपर में देखा था जिसका न्यूमरेटर छोटा था और डिनोमिनेटर बड़ा था, ये तो प्रॉपर का एग्जाम्पल था, है ना। बट इम्प्रॉपर में आप देख रहे हो कि डिनोमिनेटर इस बार छोटा है और न्यूमरेटर बड़ा है। सो, जब इसको आप ना डिवाइड करोगे तो ये चले जाएगा थ्री टू वन जा टू एंड वन रिमाइंडर बचेगा एंड देन टू। तो इम्प्रॉपर को इस तरह के fraction में बदला जा सकता है और इस तरह के fraction को बोलते हैं मिक्स fraction, जहाँ होल नंबर भी हो और fraction पार्ट भी हो, होल पार्ट भी हो और ये fraction पार्ट भी हो, उसको बोलते हैं मिक्स fraction. और जब आप मिक्स fraction को सॉल्व करते हो तो आपके पास इम्प्रॉपर fraction आएगा, दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है। इम्प्रॉपर को सॉल्व करोगे तो मिक्स fraction आएगा, मिक्स fraction को सॉल्व करोगे तो इम्प्रॉपर आएगा। सो ये देखिए, जो fraction जिसमें होल नंबर भी हो और fraction पार्ट भी हो वो कहलाते हैं आपके क्या, मिक्स fraction. ओके, इसको सॉल्व कैसे किया जाता है, देखो ये डिनोमिनेटर है ना, ये न्यूमरेटर और ये है आपका होल पार्ट। तो इधर बोलेंगे इसको क्वोशेंट, रिमाइंडर और डिविजर। तो इसको सॉल्व करने का इस तरह से ही तरीका है। This into this, seven to जा फोर्टीन प्लस थ्री सेवनटीन अपॉन सेवन। देखिए ये एक इम्प्रॉपर fraction है, डिनोमिनेटर छोटा न्यूमरेटर बड़ा। किसे कैसे सॉल्व करते हैं, जो fraction के नीचे वाला नंबर है इसको होल नंबर से इंटू करते हैं एंड जो fraction के ऊपर वाला नंबर है, जो टोटल आपका जो प्रोडक्ट आया उसमें इसको जोड़ देते हैं। सेवन टू जा fourteen plus three seventeen upon seven, seven to जा फोर्टीन प्लस थ्री अपॉन सेवन, है ना। जो नीचे लिखा हुआ था उसको नीचे लिखा जाता है। पहले इसको इससे इंटू किया फोर्टीन, इसमें थ्री जोड़ दिया, टोटल आपका आया सेवनटीन, इसको लिखेंगे न्यूमरेटर में और इस सेवन को लिखेंगे कहाँ पे, डिनोमिनेटर में। हर एक आपके मिक्स fraction को इसी तरह से सॉल्व करते हैं। जैसे नेक्स्ट फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन प्लस फोर नाइनटीन और अपॉन में ये फाइव, ठीक है। सो ये हमने fraction और fraction के टाइप पढ़े। Now equivalent fraction, इक्विवेलेंट fraction मीन्स आपके fraction दिखने में भले अलग हों, लेकिन जब उनको सिंप्लीफाइड किया जाए, सॉल्व किया जाए, तो वो आपके एक जैसे ही आंसर लेके आए। लाइक यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ है, देखिए one by two, three by six, two by four, ये सारे इक्विवेलेंट है। देखिए कैसे, जब मैं टू बाई फोर को सॉल्व करूँगा ना तो मेरे पास वन बाई टू आएगा, क्योंकि वन बाई टू है ना, ये आपके सबसे सिंपल fraction है। कैसे पता लगा सिंपल है? क्योंकि देखो fraction की कंडीशन होती है कि जो आपके ऊपर वाला और नीचे वाला नंबर है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर है, ये सेम नंबर से ही डिवाइड होना चाहिए, है ना। और अगर आप इनमें कुछ इंटू कर रहे हो, लाइक आप न्यूमरेटर में टू इंटू कर रहे हो, तो आपको उतना ही डिनोमिनेटर में भी इंटू करना पड़ेगा, यानी टू से, है ना। थ्री से इंटू कर रहे हो तो थ्री से, इसको थ्री से डिवाइड कर रहे हो तो इसको भी थ्री से डिवाइड करना है। इसमें प्लस थ्री कर रहे हो तो नीचे वाले में भी प्लस थ्री, ऊपर वाले में माइनस थ्री कर रहे हो तो नीचे वाले भी माइनस थ्री। मतलब जो मैथ्स के आपके चारों ऑपरेशन है, प्लस माइनस इंटू डिवाइड, एक जैसे नंबर से होना चाहिए न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से। ये दोनों एक तरह से बेस्ट फ्रेंड हो गए। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं वन और टू, वन के अलावा और किसी से डिवाइड नहीं हो रहे। इनका जो फैक्टर है, कॉमन फैक्टर, वो वन है। ये भी वन की टेबल में फुल डिवाइड हो रहा है, ये भी वन की टेबल से फुली डिवाइड हो रहा है, है ना। वैसे ये टू की टेबल से हो रहा है, लेकिन वन बोल रहा है मैं टू की टेबल से फुली डिवाइड नहीं हो सकता, तो मुझे प्लीज़ डिवाइड मत करिए। सो, बोला फिर आप किससे होंगे फुली डिवाइड? बोला मैं वन से होऊँगा। तो बोला ओके then हम तो बेस्ट फ्रेंड हैं। सो टू ने कहा मैं भी फिर वन से ही डिवाइड होता हूँ। It's mean हम दोनों का कॉमन फैक्टर कौन है, हम दोनों को कॉमनली कौन डिवाइड कर रहा है, ओनली वन। जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर आपके कॉमनली वन के अलावा और किसी से डिवाइड नहीं होते तो वो कहलाता है सिंप्लीफाइड fraction, है ना। तो ये सिंप्लीफाइड है सबसे ज़्यादा, और सिंपल fraction के ही इक्विवेलेंट बनते हैं। तो यहाँ देखिए थ्री बाई सिक्स को अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो मैंने इसको डिवाइड किया थ्री से, इसको भी डिवाइड किया थ्री से, तो ये आ गया थ्री वन जा थ्री और ये हो गया थ्री टू जा सिक्स। तो देखो इसको सिंपल करने पे, यानी इसके जो कॉमन फैक्टर था थ्री, उसको हटाने पे ये हो गया आपका वन बाई टू, यानी simplified form. Two by four को भी ऐसे देखिए सॉल्व करते हैं, इसको डिवाइड किया टू से, है ना, इसको भी सेम टू से, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, क्योंकि हो रहे थे डिवाइड इसलिए किया। हमको ऐसा नहीं करना है कि, है ना, ज़बरदस्ती हम ना डिवाइड करवाएँ, जब होगा तभी हम करेंगे। देखो दोनों ही टू से डिविजिबल नंबर हैं, तो देखो इसको सिंपल करने पे ही सिंप्लीफाइड fraction के इक्वल आ गया, तो ये इक्विवेलेंट कहलाते हैं। दिखने में भले अलग हैं, लेकिन जब इनको भी सिंपल करा जाएगा तो ये एक वन बाई टू ही आंसर देंगे, वन बाई टू ही आंसर देंगे। देखो दोनों दिखने में अलग थे, लेकिन जब सिंपल किया गया, इनको सरल किया गया, तो ये दोनों हमको सिंप्लीफाइड fraction ही दे रहे हैं, one by two, one by two. ये कहलाते हैं equivalent fraction. Fraction having equivalent value are called equivalent fraction, मतलब इनको सॉल्व करने पे इनकी वैल्यू इक्वल आ जाए तो ये।